नमस्कार, मैं भाशा और आप देख रहे हैं न्यूस क्लिक पर खोज खबर का एक्रम खोज सच की पड़ताल, जनपक्ष नजरिया, बेखौफ, बेभाग, सत्ता का जूट, बेनकाब, आग में तपी पत्रकारिता, दापती है, सवाल, दरसवाल आज हम बात करेंगे एक ऐसे दिन की, जिसने अपनी चाप, खौफनाक चाया, आज तक भारती लोकतंत्र, हमारे आपके जीवन, राजनीती, अर्थविवस्था, हर जगा यूही बनाए रखा है आज का दिन है 6 दिसंबर, 6 दिसंबर 2021 में, 6 दिसंबर को हुई घटना को 29 साल पूरे हुए, आज ही के दिन बाबरी मस्जिद को धाहाया गया था और तब से लेकर अभी तक संस्थागत नफरत का जो पूरा का पूरा दौर है, उसे 29 साल पूरे हो जाते हैं हम अपने आसपास जब देखते हैं, जिस तरह से कुछ हुजूम आता है, कुछ लोगों को नमाज पढ़ने से रोकता है, कुछ लोगों को चर्श में पूजा करने से रोका जाता है, कुछ लोगों को खाने और पीने से रोका जाता है, तब लगता है कि अचानक ये जो देश के समिधान को गिराने की भारतिय लोकतंत्र को ध्वस्त करने की भारत में जो लोग अमन चैन में विश्वास रखते हैं उन सब के विश्वास को धक्का देने की जो शुरुआत छे दिसंबर 1992 में आयोध्या में बाबरी मज़ित को गिराने से हुई थी वह आज एक बड़े खत्रे के तौर पर हमारे आपके जीवन के बीच मौजूद है छे दिसंबर को हम आप पूरा देश समिधान रचैता बाबा सहाब भीमराव अंबेटकर को भी याद करते हैं आज ही के दिन उन्होंने हमसे विदाली थी 65 साल पहले देश का समिधान पूरा का पूरा धाचा अलग-अलग बहसों के दौर में हमारे सामने जो आज मौजूद है 65 साल पहले बाबा सहाब भीमराव अंबेटकर विदा हुए और 29 साल पहले उनके समिधान पर जो टिकी हुई आस्था थी लोगतंत्र पर जो टिकी हुई आस्था थी वह गिरती है बाबरी मस्जिद के साथ साथ और आज जो हमें अपने आसपास दिखाई देता है वह दिखाई देता है कि वह जो एक तंत्र विक्सित हो रहा था जो यह बताने की कोशिश कर रहा था कि देश का कॉंस्ट्यूशन देश की पार्लेमेंट देश का जो पूरा का पूरा कानून वेवस्था में विश्वास क करने वाला जनतंत्र है वह निर्नायक नहीं है आज 29 साल बाद उसका चक्र पूरा होता है इसे समझने के लिए हमने बाचीत की वरिष्ट पत्रकार राधिका राम सेशन से वह 5 दिसंबर से 6 दिसंबर के बीच आयोध्या में उसी समय थी वहां आई विटनेस के तौर पे जो त कामिल थी राधिका राम सेशन उन्होंने बाबरी मस्जित को गिरते हुए देखा सिर्फ इतना ही नहीं जो कमिशन बना लिबराहन आयोग बना वहां पर जाकर अपना पूरा का पूरा बयान भी लिखाया आईए जानते हैं कि राधिका राम सेशन किस तरह से यह जो 29 साल का सफर है भारती लोकतंत्र का उसे देखती हैं और समझती हैं राधिका जी न्यूस क्लिक में आपका स्वागत है हम आपसे यह जानना चाहते हैं कि आज 6 दिसंबर है आज की तारीख बहुत एहम है भारती लोकतंत्र के लिए और आप की जो भूमिका रही है बतौर सीनियर ज दिसंबर बानवे में बापरी मजिद गिराई गई तब से लेकर आज तक उस समय का आप आई विटनेस हैं आपने बहुत लंबी प्रक्रिया की आपने अपना जो पूरा अब्जर्वेशन था वो भी कमिशन को रिकॉर्ड कराया था कैसे आज आज आप देखती हैं 6 नाइटीन एटीन नाइन में जब शिलन्या वहां पे वह इस ठाल में अयोधिया कांग्रोस के बदोलत से यह पॉइंट स्ट्रेस करना बहुत ही महत्वपूर्ण है कि कॉंग्रोस के बदोलत से ताला खुलवा गया और शिलन्या जुआ और वह धांचा जब से गिरा मैंने क्लोज भी कवर किया वो पूरा पीरिएट नाओ आज के तारीक में अगर जाज से पीछे होके जड़ा देखा जाए तो मैं मांती हूं की जो भी हो रहा है आज के तारीक में जो पोलराइजेशन एक तरह से कंप्लीट हो गया है रिलिजिस पोलराइजेशन खाज़ ये से आयोध्या से ही शुरू होता है उसका जड़ जो है योध्या को ही करते यह नहीं मैं बिल्कुल यह नहीं कह रही हूँ कि उसके पहले communal riots नहीं होते थे या communal violence नहीं होते थे या minorities के किराफ अत्याशार नहीं होते थे कई जगाओं में होते थे लेकिन वो किसी तरफ जब जाते थे और जिस तरह लोग आजकल जो एकदम खुले आम minorities को गाली देते हैं खुले आम उनको publicly attack करते हैं जगा जगा में जो भी हो रहा है उतना बड़े पैमाने में उस समय नहीं हो रहा था यह पूरा नतीजा आयोध्या से लीजे और आयोध्या के बात में यह मेरे को लगता है कि सबसे बड़ा contribution जो रहा है RSS और BJP को वो इस तरह हिंदू को यह बचा दिया कि आपको जो मर्जी है minorities के प्रती कर लीजे जो बोलना है बोलिए कानून जैसे कोई चीज आपके उपर लागू नहीं होगा आप हिंदू है और आप अपना identity को असर्ट करिये बिल्कुल कोई घर से असर्ट करिये घर से कहो हम हिंदू है वही तो इनका ओरिजिनल फ्लोगन था तो मुझे लगता है वो सबसे बड़ा contribution उनका यही है यह contribution तो नहीं कहना चाहिए का contribution गलत शब्द है लेकिन मैं यह negative तोर पर यूज कर रही हूँ मैं कोई positive भी नहीं यूज कर रही हूँ हमने बाचीत की फिल्मेकर आनन पटवर्धन से जिनकी फिल्म राम के नाम कड़ी दर कड़ी जोड़ कर बताती है कि किस तरह से जो हिंदुत्व का उन्माज शुरू हुआ बाबरी मस्जित के इर्दगिर्ध राम जन भूमी आंदोलन के नाम पर उसने किस तरह से भारत की स राजह विरासत को द्वस्त किया और फिर अंतिता बाबरी मस्जित ध्वंस में कल्मिनेट हुआ या यू कहिए कि वहां से जो दौर शुरू हुआ जिस समय हम और आप बात कर रहे हैं देश की राजधानी दिल्ली में उनकी यह फिल्म राम के नाम दिखाने पर बवाल होता है हम और आप सब जानते हैं कि जो असहमती के स्वर हैं उन पर बात करना उन पर बहस करना तकरीबन असंभव सा होता जा रहा है चाहे वो मुनवर फारुकी हो या कुनाल कामरा या अंग गिनत लोग हमारे बीच जितने स्वर मध्धम या तेज हैं उन सब के उपर हमला ही है कि 6 दिसंबर 1992 में जो एक क्रिमिनल अक्ट सुप्रीम कोट ने भी माना किया क्रिमिनल अक्ट था इस क्रिमिनल अक्ट को भूलाने की बहुत तेजी से कोशिशे हैं जो लोग इस क्रिमिनल अक्ट को ग्लोरिफाय या शौरे दिवस के रूप में मनाते हैं उनके पक्ष म एक बड़ा जन्मानास भारतिय राजनिती खड़ी हुई आज की तारीक में नजर आ रही है जो क्रिमिनल एक्ट हुआ उसे जिस तरह से दबा दिया गया उसे कोई चर्चा नहीं है कोई प्रतिरोत की आवाज नहीं है उससे यह भी पता चलता है कि भारतिय राजनिती का जो दक्षन पंथी रुजाव हुआ जिस तरफ वह गई है जिस तरफ वह आज खड़ी है यह उसकी परणिती थी जिसे रादिका राम सेशन कहती है कि पूरा जो सरकल था पूरा जो सरकिट था वह पूरा होता दिख रहा है यह अकारण ही नहीं है कि जिस समय 29 साल पूरे हो गए इस क्रिमिनल आक्ट को हुए जिसे देश दुनिया सब ने देखा कि एक उनमादी भीड बाबरी मस्जिद के उपर चड़ती है उसे तोड़ती है और उसके बाद से उसे तोड़ने वाले जो लोग हैं वह देश की सत्ता पर काबिज होते हैं जो तोड़ने वाली विचारधारा है वह देश की सत्ता पर क और इस तरह से तमाम जो प्रक्रियाएं चलती हैं देश की लोकतंत्र के जितने खंबे हैं वह सब इस क्रिमिनल एक्ट को न्यू नॉर्मल में तब्दील करते हुए दिखाई देते हैं। आईए सुनते हैं आनन पटवर्धन को कि वह कैसे देख रहे हैं अपनी राम के नाम की कहानी को 2021 में। आप जन्मभूमी आंदोलन पूरा शुरू हो रहा था। बाबरी मस्जिद ध्वंस तक आपकी कैमरे की निगाह बहां बहुत तीकी मौजूद रही। आज आप कैसे देखते हैं ये पूरे घटना क्रम। जैसे आप जानती हैं कि 6 दिसंबर के दो अर्थ हैं। एक तो आज का दिन है जब बाबरी मस्जिद को गिराया याने पहली बार पहली बार नहीं। जब फाइनली गिराया गया वो 6 दिसंबर है। मगर 6 दिसंबर आज अमबेट करके भी तो 6 दिसंबर हमेशा हम चैति बूमी में जाते हैं और वहां पर लाखो बलितों के साथ इस दिन को मनाते हैं। और मुझे याद आहरा है कि उस 6 दिसंबर को भी जब बाबी मजद गिराई गई उस 6 दिसंबर को हम राम के नाम फिल्म चैति बूमी में दिखा रहे थे। याने चैति बूमी में बड़े समेलन में हम फिल्म स्क्रीनिंग कर रहे थे। जब न्यूज आई कि एक्चुली न्यूज आ रही थी कि डेमोलेशन हुआ है। और तो 6 दिसंबर यहने दुखत दिन है। इस दिन मेरे ठ्याब से यहां से हमाई डेमोकरसी का खात्मा शुरू हुआ। अभी तक खतम नहीं हुआ है। मगर अभी भी कोशिश उनकी तरफ से जा रही है। और 6 दिसंबर को हमें लगा जब पहली बार डेमोलेशन हुआ। और उसके उसी दिन शायद सरकार ने अनौंस कर दिया था कि हम बाबरी मस्जिद उसी जगह फिर से बनाएंगे। यह सरकार उन दिनों की सरकार यहने नर्सिमा राओं की सरकार थी उन्होंने यह अनौंस किया था। और वाजपई जैसे लोगों ने भी कहा कि यह बुरा हुआ है। मगर उन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया उसके बाद में और फिर जो केसे चलिए। पहला केस जो धक्का देने लायक था वो था कि अलाबाद हाई कोट में यह निर्ने दिया कि भगवान एक लीगल एंटिटी है। भगवान श्री राम नहीं राम लला। नहीं राम लला की प्रोपर्टि है और उन्होंने एक वकील लगाया है और वो केस उनको पार्ट्ली उनके पास गई है। वो एक डिमोक्रिसी में इस तरह से होना वो भी सेक्यूलर डिमोक्रिसी जो हम अपने आपको कहते हैं वहाँ पर भगवान एक प्रॉपर्टी ओनर है यह अश्चा जय जनक्ती है यह जो 29 साल का सफर है इसके बहुत से ऐसे अध्याएं हैं जिन पर बात बहुत कम है जिन पर बात बहुत गंभीरता से होनी चाहिए थी ताकि यह क्रिमिनल एक्ट दुबारा दोहराया ना जाए लेकिन हम देखते हैं कि पूरी की पूरी एक प्रक्रिया है एक उनमाद है इस क्रिमिनल एक्ट हो काशी हो या मतुरा हर जगा दोहराने की कोशिश चल रही है इसमें एक बहुत एहम नाम है जस्टिस रंजन गुगुई का उनकी नई किताब आई है जस्टिस फॉर जज्ज यहां उनका नाम जिक्र करना इसलिए बहुत जरूरी है क्योंकि उन्हीं के जरीए जो फैसला था वह भी सामने आया था राम जन्म भूमी पर विवादित फैसला जिसने अंततह माना कुछ भी हुआ हो बाबरी मस्जिद गिराई गई हो बानबे में एक भीड संगठित पूरा का पूरा गिरोः बाबरी मस्जिद के उपर चढ़ा देश की जन्ता के सामने उसे ढाया गया लेकिन दोशी कोई नहीं जिस तरह से एक फिल्म बनी थी नो वन किल्ड जेसिका उसी तरह से आज की तारीख में नो वन डिमॉलिष्ट बाबरी मस्जिद शायद बाबरी मस्जिद अपने आप गिर गई धै गई 6 दिसंबर 1992 को याद करना आज की तारीख में और ज़्यादा जरूरी है क्योंकि हमें दिखाई दे रहा है कि हमारे चारो तरफ वही क्रिमिनल आक्ट पूरी की पूरी इंपिनिटी के साथ दोहराने का क्रम चला जा रहा है अब नागा लैंड ही को देखिए नागा लैंड में असम राइफल्स ने जिस तरह से कोल बलड़िड मर्डर किया 14 लोगों को जिसका नाम उन्होंने दिया मिस्टिकन आइडेंटिटी और पूरी की पूरी कोशिश हो रही है कि मामले को रफा दफा कर दिया जाए जिस तरह से हम देखते हैं कि कश्मीर में जो हिंसा का दौर चलता है उसे जस्टिफाई करने का दौर पूरा चलता है उत्तर प्रदेश से लेकर पूरे देश में जो लिंचिंग मौब तैयार की जा रही है वह सब की सब आग पा रही है 6 दिसंबर 1992 में जो क्रिमिनल आक्ट भारती लोकतंत्र में सबसे बड़ी जो दिवार गिरी सबसे बड़ी जो खाई गिरी हमारी साजा संस्कृती को द्वस्त करने के लिए वहां से वहां से जो नफरत का दौर एक क्रिमिनल आक्ट क्रिमिनल गून्स और उसके बाद उसका जो पॉलिटिकल पैट्रोनेज या यूं कहिए कि जो राजनितिक रंग अख्तियार किया उस पूरी घटना ने उसके इर्द गिर्द आज भारती लोकतंत्र बहुत पंगू नजर आ बहुत ही घुटना टेक इस्तिती में भारती लोकतंत्र है शायद आज की तारीख में 6 दिसंबर 1992 में जो खौफनाक घटना जो खौफनाक मनजर हुआ जिसने भारत में आजादी के बाद से सबसे बड़ी लकीर खीची कि अगर एक उनमाद को राजनितिक वर्द हस्त मिलता है तो वह किस तरह से धजियां उडाती है देश के सम्मिधान की देश के लोकतंत्र की देश के कानून विवस्था की उसकी बानबे की तब से लेकर आज तक हमें बहुत साफ दिखाई देती है और इसी से जुड़ा एक बहुत एहम सवाल है कि बानबे को भूलना क्यों खतर कर रखा है वही एक चलन हो गया है वही भारती लोकतंत्र को सबसे बड़े संकट में डालने के लिए तयार है अंत में अजे सिंग की एक कविता है यहां इसमृती को बचाने का वक्त है और मुझे लगता है कविता की यहां पंक्ती हमें बताती है कि जहां भी जब भी जो न नाइनसाफी को यार करना बेहत जरूरी है शुक्रिये